सो हे गाइस, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी family twenty four by seven C A zone में। तो आज की जो आपकी क्लास है इसमें हम English का जो Previous year Questions हैं, जो वोकैब पूछी गई है, जो एरर्स पूछे गए हैं, वो हम देखने वाले हैं। तो ये आप किसी भी यूनिवर्सिटी कॉलेज के एंट्रेंस एग्जाम अगर देने जा रहे हो तो आपके लिए महत्वपूर्ण है। ये क्लास आपको शुरुआत से अंत तक करनी चाहिए। जो नए स्टूडेंट्स हैं उनको बता दें कि हमारे पास हर एक सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट और फैकल्टी मौजूद है। तो अगर फैमिली में नहीं तो फैमिली को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा सकते हैं और अपनी तैयारी पूरी पूरी एक ही जगह से कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि भाई ये प्लेलिस्ट आप देख सकते हो, जो नए स्टूडेंट्स हैं उनको बता रहा हूँ, पुराने स्टूडेंट्स को तो मैं कितनी बार बता चुका हूँ। आप देख सकते हो हर एक सब्जेक्ट की जो प्लेलिस्ट है वो यहाँ पे प्रेजेंट है, तो उसको आप बहुत ही आसानी से हर एक सब्जेक्ट कवर कर सकते हो। आपके एंट्रेंस एग्जाम पे पूरा फोकस्ड वे में यहाँ पे चीज़ों को आपको दिया गया है। यहाँ पे आपकी कॉमर्स की क्लास है और ये Reasoning और ये हर एक क्लास आपकी मौजूद है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, बार बार बताता हूँ हर एक क्लास में कि भाई क्लास छोड़नी नहीं है कोई। अगर आपको सीरियस वे में सिलेक्शन चाहिए, अगर आप डेडिकेटेड हो, अगर आप चाहते हो कि वो खुशी आपको मिले, तो दो सौ उनतालीस की दो सौ उनतालीस क्लास वन बाय वन आपको करनी है, हर एक क्लास। ऐसे ही English में चालीस क्लास हैं तो वन बाय वन आपको हर एक क्लास कर लेनी है। थंबनेल पर क्या लिखा है उससे आपको नहीं मतलब है। क्लास में English का कंटेंट होना चाहिए, ये क्लास में जीके का कंटेंट होना चाहिए, बस वो आपके लिए मेन रोल प्ले करने वाला है। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। स्टिपुलेशन, यहाँ पे आपको क्या है कि जो आपकी स्पेलिंग है वो पूछी गई है कि इसमें करेक्ट स्पेलिंग आपकी कौन सी है। तो सबसे पहले आप देखोगे तो यहाँ पे जो फर्स्ट वर्ड आपका लिखा है स्टिपुलेशन, ये इसका करेक्ट स्पेलिंग होने वाला है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आता है। आगे देखते हैं, जैसे कि ये क्वेश्चन है तो इसमें डिस्पैरेज की स्पेलिंग पूछी गई है, तो डिस्पैरेज की correct spelling option number four आपका करेक्ट आंसर बनेगा, जो कि यहाँ पे D I S P A R A G E, ये स्पेलिंग आपकी करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे बन जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे अगेन आपसे एडमोनिश की जो स्पेलिंग है वो पूछ रहा है। तो एडमोनिश की स्पेलिंग आप इजीली, अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा है चीज़ों को, तो ऑप्शन फोर आप लगा दोगे कि A D M O N I S H correct spelling यहाँ पे होने वाली है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट आपका है यहाँ पे अगेन वाइकैरियस की स्पेलिंग पूछ रहा है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑप्शन नंबर वन के साथ चले जाएंगे, बट एक्चुअल में इसका करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री, जिसका मतलब होता है इनडायरेक्ट वे में कुछ चीज़ों को बोलना, कुछ चीज़ों को करना। Vicarious, V I C A R I O U S. Okay, moving on. Next question है, यहाँ पे आपका अपोजिट पूछा गया है। ठीक है, अपोजिट वर्ड आपके अब यहाँ पे आ रहे हैं कुछ, तो आपको बताना है कि एम्बिगस या एम्बिगिटी का अपोजिट वर्ड यहाँ पे कौन सा होने वाला है। देखो एम्बिगस का सबसे पहले जो मतलब होता है वो क्या होता है? अनक्लियर या डाउटफुल आप बोल सकते हो, ठीक है। जो स्पष्ट ना हो, जो धुंधला हो, उसको कहते हैं एम्बिगस। और उसके अपोजिट में जो ल्यूसिड है उसका मतलब होता है ट्रांसपेरेंट या क्लियर आप बोल सकते हो, जो स्पष्ट हो। तो ऑप्शन सेकंड यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा। इसमें भी आपको अपोजिट बताना है। तो बेनिग्न का मतलब क्या होता है? जो बहुत ही ज़्यादा घुल मिल जाए, बेनेवोलेंट हो, उसका सिनोनिम है ये। और फ्रेंडली नेचर हो, बहुत ही ज़्यादा आपको ब्लेस करे, फ्रेंड की तरह रहे, ये यहाँ पे आपका इसका क्या बनता है? सिनोनिम बनता है, अर्थ बनता है। बट यहाँ पे अपोजिट पूछा गया है, अपोजिट आपका बनेगा option number one, that is malevolent, जिसको जिसके एविल थॉट्स होते हैं, ठीक है, जिसके एविल थॉट्स होते हैं, एविल माइंड होता है, जो दुश्मन की तरह आपके साथ होता है, जो हॉस्टाइल होता है, हॉस्टिलिटी, शत्रु की तरह, वो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, क्योंकि ऑप्शन नंबर वन ही वो है जो इस सेंटेंस की बात कर रहा है। तो यहाँ जो आपके ऑप्शंस दिए गए हैं ना, बहुत ही क्लोजली रिलेटेड हैं, तो आपको सेंटेंस को ध्यान से पढ़ना है, जो क्या पूछा गया है, अपोजिट या मीनिंग, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान से रखनी है। सिनोनिम पूछा गया या एंटोनिम, इसमें भी आपको एंटोनिम ही बताना है, मतलब इसका अपोजिट वर्ड बताना है। तो ऑब्लिवियन, इसका जो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे अगर हम अपोजिट वर्ड देखें कौन सा होगा, तो मेमोरी होगा, ठीक है। बाकी सबके जो मीनिंग है वो बहुत अलग अलग है। ऑब्लिवियन का मतलब ये होता है कि वो कॉन्शियस है, वो सचेत है, वो अवेयर है कि इधर उधर क्या हो रहा है, ठीक है, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है आपका ब्रेगार्ट। ब्रेगार्ट का मतलब होता है बोस्टिंग, ठीक है। बोस्टिंग मतलब डींगे हाँकना, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, तो ये सब जो इस तरीके के वर्ड्स होते हैं वो ब्रेगार्ट में होता है। अब मॉडेस्ट मतलब बहुत नम्र, कि हाँ ठीक है भाई, हम जो करेंगे हम करेंगे वो आप लोग देख लेना, हम मेहनत करेंगे वो आप लोग देख लेना, ठीक है। तो मॉडेस्ट यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। आगे बढ़ते हैं। गैरुलस पूछा गया है, इसमें यहाँ पे आपका अपोजिट अगेन पूछा गया। तो गैरुलस का मतलब क्या होता है? जो बहुत ज़्यादा बात करे, टॉकेटिव हो, लोकेशियस हो। लोकेशियस, टॉकेटिव, गैरुलस, ये सब सिनोनिम है, याद रखना है। बहुत ज़्यादा बात करने वाले को हम ये तीनों वर्ड्स बोल सकते हैं, डेडिकेट कर सकते हैं। बट क्वाइट, जो चुप रहे, स्पेलिंग भी ज़रूर देख लेना। क्वाइट का मतलब ये Q U I E T है, वो चुप रहने वाला। Q U I T E that is different, okay, ध्यान रखना है। और वियरी का मतलब थका हुआ, थकान वाला, लिथार्जी हो गया या लेजी हो गया, है ना।
नेक्स्ट आपका पूछा जा रहा है वर्ड कि लैसिट्यूड का जो आपका मीनिंग है वो क्या होगा। तो लैसिट्यूड का अगर हम मीनिंग की बात करें, नियरेस्ट मीनिंग, इसका मतलब होता है लिथार्जी, बहुत थकावट भरा, बहुत वियरी हो सकता है, बहुत ज़्यादा लेजी हो सकता है, ठीक है, थकान से भरा, इस तरीके से आपको याद रखना है, energy less, okay, lassitude. Next word आपका पूछा जा रहा है यूटोपिया। तो एक परफेक्ट सिचुएशन, एक परफेक्ट स्टेट जो होता है उसे हम यूटोपिया बोलते हैं। तो याद रखना है ऑप्शन डी फोर यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका बन जाएगा, नियरेस्ट मीनिंग यूटोपिया का। आगे बढ़ते हैं, एक्विवोकल। तो एक्विवोकल का क्या होता है, जिसका मतलब क्लियर ना हो, वो ये इधर भी बोल रहा हो, राइट भी बोल रहा हो और बता रहा हो कि हाँ नहीं यार ये गलत भी है, कंफ्यूजन वाला जो पार्ट है वो यहाँ पे होता है। तो क्वेश्चनेबल, that is questionable, ठीक है, तो not clear आपको याद रखना है, और अस्पष्ट यहाँ पे आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, एक्विवोकल का मीनिंग अस्पष्ट होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है वाइटुपरेशन, ठीक है, या विटुपरेशन। आपको जैसे पढ़ना है वैसे पढ़ो, बट ऐसे पढ़ो कि आपको उसका जो स्पेलिंग है ना वो याद रहे, ठीक है। तो वाइटुपरेशन का जो मीनिंग होता है वो होता है option three, that is malediction, जिसका मतलब होता है वल्गर वर्ड्स यूज़ करना, ठीक है, गाली देना, ये यहाँ पे आपका इसका मीनिंग होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एप्रीहेंशन आपसे पूछा जा रहा है, इसका नियरेस्ट मीनिंग क्या होगा, डरावना। ड्रेड जो है आपका यहाँ पे जो फियरी होता है ना, डर होता है, डरावना होता है, वो यहाँ पे इसका मीनिंग है, जो कि ऑप्शन नंबर थ्री ही बताएगा। तो इसका जो सिनोनिम है, जो नियरेस्ट मीनिंग बता रहा है, वो हो जाएगा ड्रेड, एप्रीहेंशन का ड्रेड। सो, इस तरीके से हमने अपनी आज के कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स देखे हैं, और ये हमारा पेड बैच है, आप इसको ले सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो, अभी भी टाइम है, और फुल प्रिपरेशन यहाँ पे आपको हर एक सब्जेक्ट की देखने को मिलेगी। और जब तक आपका एंट्रेंस एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आप क्लासेस को बार बार अटेम्प्ट कर सकते हो, डाउट पूछा पूछना है तो पूछ सकते हो। टाइम सेविंग अप्रोच, आपको रीजनिंग के क्वेश्चंस कैसे मेथड यूज़ कर रहे हैं, एप्टीट्यूड में कैसे मेथड यूज़ कर रहे हैं, क्वेश्चंस को कैसे कम समय में सॉल्व करना है, वो सब यहाँ पे बताया जा रहा है। रिलेवेंट कंटेंट पढ़ाया जा रहा है जो कि मैंने आपके एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई कराने में मदद करेगा। सबसे ज़्यादा तो यही बात है कि रिलेवेंट कंटेंट पिछले दो साल से प्रिपरेशन करवाते हुए आ रहे हैं और इस बार भी करवा रहे हैं, और सिलेक्शन दिया है, सिलेक्शन दिलाएंगे, बट बशर्ते आप मेहनत करो। यही हर बार कहा है हमने, और जिन स्टूडेंट्स ने मेहनत की है उनको सफलता मिली है, आपको भी मिलेगी। बाकी फ्री वाला जो है प्लेलिस्ट मैंने पहले भी दिखा दी, जो पेड वाला है वो भी बता दी। आपके सामने मिठाई है, किस तरीके से आप खाते हो, उस पर वर्क करते हो, कैसे डाइजेस्ट करते हो, ये आप पर डिपेंड है। सही से पढ़ोगे तो सिलेक्शन ज़रूर मिलेगा, ये लिख लो। ये ई बुक है, इसमें आपको Reasoning का हर एक पैटर्न कवर, मेंटल एप्टीट्यूड का हर एक पैटर्न कवर, Computer का हर वो पॉसिबल वन लीनियर क्वेश्चन आपको दे दिया जाएगा और करंट अफेयर्स का भी जो ई बुक है वो भी इसके साथ आपको दे दिया जाएगा। वीडियो के थ्रू आपको जो भी क्वेश्चंस हैं वो हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन दे दिया जाएगा, मॉडल पेपर, प्रैक्टिस पेपर दे दिया जाएगा, जिससे आप थोड़ी सी प्रैक्टिस भी कर सकते हो। बाकी तो यूट्यूब पर भी हमारा चीज़ें अवेलेबल हैं और अगर पेड बैच ज्वाइन करते हो तो वहाँ तो अवेलेबल है ही। तो ये सब चीज़ें आपको एक इस ई बुक में दिया जा रहा है। मात्र आपकी एक प्लेट मोमो जाएगी सेवेंटी रुपीज़ में, आपका ये जो है आपको मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक दिया हुआ है। सबसे ज़्यादा मेन बात तो ये है ना कि आपके करियर का सवाल है। अगर आपको एक अच्छा कॉलेज मिल जाता है तो आपकी स्टडी बढ़िया से हो जाएगी और फिर आगे भी आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे कि हाँ इस एक्स कॉलेज से पढ़े हुए हैं तो वहाँ पे वेटेज भी रहेगा आपकी आ, जो आ, वो होती है डिग्री उसका, ठीक है। तो चीज़ों को ध्यान रखें, थोड़ा सा सतर्क होके पढ़ें और ये सब चीज़ें आपके लिए अवेलेबल हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जो भी चीज़ चाहें आप ले सकते हैं। फैमिली में नहीं तो फैमिली को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें, जिससे आने वाले दिनों में आपको सभी अपडेट, सभी क्लासेस टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। और बाकी हमने व्हाट्सएप नंबर आपको दिखाई दिया है, तो अगर कुछ भी क्वेरी है तो आप वहाँ से हमें क्वेरी करके पूछ सकते हो जो भी पूछना है। तो फिलहाल के लिए एंड करते हैं। पढ़ते रहिए, बने रहिए और मुस्कुराते रहिए, रिवीजन करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।